हेलो फ्रैंस जैसा कि आप मेरे बोर्ड के पीछे देख रहे होंगे कि मैंने कुछ कम्माल के सेंटेंसेस लिखे हुआ हैं और आज इसी को हम इस लेसन में सीखने की कोशिस करेंगे जैसे कि आप देख पा रहे हैं धूप में खेलना बंद करो टीवी देखना बंद करो मोबाइल चलाना बंद करो पैसा लेना बंद करो लाश में बंद करो हर एक सेंटेंस में लगा हुआ है और आज कल आप देखी रहे हैं कि बहुत जादा गर्मिया हो रही है राइट अकसर अपने घर में बच्चों को बोलते हैं धूप में खेलना बंद करो नहीं कि धूप में खेलना बंद कर दीजिए नहीं तो तब इत्खराब हो जाएगी तो इस तरह के सेंटेंस हम अक्सर बोलते हैं लेकिन अंग्रेजी में कैसे बोलते हैं आज हम बहुत ही असानी से इस लेस येस बिलीब भी आप अगला साथ सब्सकुद बना लेंगे और अभी कि अभी आप देखिए आप कहेंगे येस मैं बना सकता हूं तो आए तो सीखने की कोशिश करते हैं कोशिश क्या इंपाक्ट सीखते हैं आप जरूर सीख जाएंगे राइट चलिए पहले को निखना है कि बन्द करो बन्द करो को क्या कहते हैं सिंपल सी बात है आपको कहना है स्टॉफ क्या कहना है कि इस ट्रॉब द्श्र तो हम दाबर लगाना और इसके नेक्स में लगाना है जैनि क्या कह सकते हैं श्रॉफ अ स्टॉफ पलस वी ऑलठ फर्फ पर्फं также कि आए इंजी बला फों बहुत असाने शी भेंगे आप देखें कैसे मैंने का धृट में खेलना बंद करो आप लिखेंगे stop फ्लेंग फूर्थ हम आगया stop playing in the sun right stop playing in the sun ठेक है टीवी देखना बंद करो स्टॉप वॉचिंग टीवी और अक्सर आपने बच्चों कोई चीज बोलते रहते हैं वहीं टीवी देखना बंद करो अब बच्चे तो आप जानते हैं तीवी देखने हम भगन रहते हैं कभी कार्टून देखेंगे कभी कुछ और देखते हैं अब परेंस हम जोड़ बोलते हैं टीवी देखना बंद करो फॉचिंग टीवी नेट्च नेक्स तेकते हैं मॉबाइल चलाना बंद करो आप लिखेंगे थिस्टॉप यूजिंग मॉबाइल यह यह पर आप चाहएं था हैं पर फोन के सकते हैं stop using phone right so stop using mobile stop using phone phone चलाना बंद करो या मोबाई चलाना बंद करो अगर दिखते हैं पैसे लेना बंद करो stop टेकिंग मनी पैसे लेना बंद करो अक्सर बच्चे लोग जो है ना लगातार ममी से पैसे मागते रहते हैं किसी भी चीज के लिए ममी मैं आईस्तिम खाऊंगा ममी मैं कुरकुडा खाऊंगा लगातार पैसे बानते हैं और ममी ने कहा बिटा पैसे लेना बंद करो याने कि stop taking money जूट बोलना बंद करो उस पे चिलाना बंद करो यह दो संटेस आप देख पा रहे हैं हमारे रीचे ठीक है बोर्ट में लिखा हुआ है असानी के साथ अंगरेजी सीख पाएं मुझे यकीन है कि आप यह दोनों संटेस ट्रांसलेट कर सकते हैं इंट जरूर कर पाएंगे comment box में जरूर इन दोनों को ट्रांसलेट करके बताईएगा मुझे आप सब के answers का इंपजार रहेगा Thank you so much